हेलो इस्टूदेंग्स कैसे हैं आप सब मैं हूं रश्मी और इस वीडियो में हम लोग हेट्रोट्रॉपिक मोड अफ न्यूट्रिशन को डीटेल में पढ़ने से पहले एक बार हम समझेंगे कि पिछले वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ाया तो इससे क्या होगा एक तो करते हैं सबसे पहले इस Chapter में हमने Life Processes का Definition देखा था विक्षीप्टर का नाम है Life Processes तो उसका मतलब क्या है वह हमने देखा था उसके बार बहुत सारे Life Processes वहते हैं लेकिन आपके चार मेन हैं मैं एक पर वापस नाम बोल देती हूं नूट्रीशन रेस्पिरेशन ट्रांस्पोर्टेशन एक्सक्रेशन ये चारों टॉपिक जो है ना आपके इंसी आर्टी में दी गई है इनको डीटेल में बढ़ना है प्लांस और अनिमास जोन का उसके बाद नूट्रीशन मोड उसको हमने देखा था फिर उसके बाद autotropic mode यानि की green plants का मोड होता है जिसमें फोटो सिंथेस्स पर करते हैं हमने उसको बढ़ाता autotropic mode of nutrition में हमने green plants का जो फोटो सिंथेस्स का प्रोसेस है उसका हमने डेफिनीशन देखा था हमने उसका रियक्शन देखा था और जो ती स्टेप्स आपकी NCRT में दी गई है फर्स्ट फॉफ और जिसमें की light energy जो है तर इस ट्रैप टो ट्रैप किया जाता है सेकेंड इस light energy is converted into chemical energy and breakdown of H2O into hydrogen and oxygen and third reduction of carbon dioxide into carbohydrate यह हमने देखा था उसके पाद इस्टोमेटल ओपनिग जो स्टोमेटल होते हैं उनका कैसे ओपनी और प्रोजिम होता है चमानल से तो जो नीकल जाता है तो जो इंटेट हो जाते लिए यह सब मैंने आपको बता रख आ है आज की इस वीडियो में हम हीट्रोट्रॉपिक मोड़ अट 110 निकल जाता है तो ज जिसमें सबसे पहले जो है हेटरोटाफिक मोड उफ नूटेशन वह तीन तरह के उते हैं त्री टाइप से होते हैं देयर पारासाइटिक देयर सेप्रोफयटिक तो फोल होते हैं जिसमें जो ऑर्गिनिसम है ना वह पॉस्ट बडी यानि जिस बडी से पे वो रहता है उसी से लेता है यानि कि घर और खाना दोनों एक और उपर ही जब करता है तो उसको परसाइट कहते हैं जिनरले उसमें वांस आते हैं उसके बाद जू जू है हैर में उसको भी परसाइट में इंक्ल्यूट कर सकते हैं बिकॉज हमारे बॉडी में रह रहा हम और वही से न्यूट्रीशन ले रहा है उसके बाद से प्रॉफाइटिक मोड फ्नेृत्रीशन से समूर। प्रॉफ्टीक मोट फ्नेृत्रीशन होता है जिसमें और्गनिस्म टेडेंड. देखियंक मैंट से सड़े गले के अपना नूट के अंदर होता है यानि कि यूनी सेलुलर और मल्की सेलुलर और इसमें होते हैं लेकिन जो हम पहले समझेंगे कि इसमें क्या-क्या प्रोसेश आते हैं उसके बाद अलत से सेपरेट अमीबा का भी पढ़ेंगे और हमें तो अभी स्टार्ट करते हैं जो होलो जो है उसमें पांच यह पॉइंट्स में लिए आते हैं फस्ट ऑफ और नूट्रीशन नूट्रीशन दैट मिंस इंटेक और स्वाले फोड जो खाना हम लेते हैं खाते हैं चाडल की फ़र् उसमें इंटेक होता है इंटेक ओफ of complex insoluble food insoluble food ठीक हैै नूट्रीशन के परोसेस में complex food insoluble जो फोर में रहता है उसको इंटेक किया जाता है उसके वाजयाने simple language में जो खाणा हम खाते है यह दाट इस और त on nutrition, second is digestion, that digestion that means nutrition की process से जो complex food लिया जाता है, digestion की process में उसका breakdown लिया जाता है, into simple soluble form breakdown of breakdown of complex solid food into simple soluble form लेको, यह जो digestion का process है, उसमें complex food को simple soluble form में convert किया जाता है, और जो digestion का process है, यह तू types का हो सकता है, मतलब दो process इसमें हो सकते हैं, आइदर chewing और biting, यानि कि जो complex food हम लेते हैं माउथ में उसको किस तरह से digest करने का process होता है, या तो उसको हम चबाते हैं और काटते हैं, काटके और चबाके बरे बरे फूड की जो टुकडे होते हों तो छोटे forms में तोड़ा जाता है, जो कि हम अपने टीथ के त्रू, दात के त्रू करते हैं और या जानी की हमारे ब्लड़ेस्ट में, में ब्लड इस्ट्रीम में लाय जाता है, ब्कॉज तो हमारे ब्लॉड में जितने भी चीज ट्रांसपोर्ट होते हैं आईधर गैसेस तह्मिन स्कार्बन डैयॉकसाइड और उक्सिजन और नूट्रियन्स और वेस्ट में जो भी चीज़ें हमारी बॉड़ी के अंतर एक जगा से दूसरे जगा ट्रांसपोर्ट किये जाते हैं व के सेlaws के उपड़ और हुमारी पैर की उँगली तक हमारे जो जो डायजेस्टे vast χो गोलड ही जाते हैं प्लाड में ही आगे तो एक्ट्रूप्शंट प्रोस्स में जो डायजेस्टेट्ट्ट फूड है वो ब्लड का अंदर आ जाते हैं और बहुत सारे functions के लिए सिल के रिपेर के लिए growth के लिए function के लिए वहां तक nutrients digested nutrients को पहुचा जाता है ठीक है उसके बाद assimilation assimilation that means की जो digested food है उनको पूरे body में body parts में organs में cells तक पहुंचाना absorption की process में main blood stream में आ गया and assimilation की process में जो organs से हमारा जो से हमारा जो function perform कर रहा है जो repairing का काम कर रहा है जो सारे reactions कर रहा है वहां तक जो digested food को जो पहुंचाया जाता है that is called assimilation and finally addition is the process जिसमें waste substances को waste materials को जो है body से बाहर किया जाता है ठीक है अगर वो solid form में है तो fishes के form में निकलेगा अगर वो liquid form में है तो urine के form में निकलेगा लेकिन जो भी waste material से उनको इजेशन की process से बाहर किया जाता है तो यह जो पांच processes है nutrition first of all उसके बाद digestion then absorption then assimilation and then digestion यह जो पांच processes है यह whole joint nutrition में आते हैं और यह दोनों में सेन है unicellular organism में और multicellular organism में यानि Amoeba के अंदर और human beings के अंदर दोनों के अंदर यह processes आते हैं अगर वो multicellular है तो उसमें अलग-अलग organ होईंगे अगर unicellular है तो अलग-अलग organ जोड़ा है वो नहीं होईंगे और एक ही सिलके अंदर सारे function जो है वो जाते हैं specialized कोई इसके लिए organ नहीं होता है तो यह ही difference है तो यह तो हम में देखा nutrition horogenic nutrition को समझा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग separately amoeba का nutrition यानी unicellular का और human beings का बढ़े हैं